Hello friends, आज की वीडियो बहुत जादा important होने वाले है क्योंकि आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ ऐसी 5 business related books जो आपको पढ़ने चाहिए अगर आप अपनी life में जल्दी grow करना चाहते हैं, fast grow करना चाहते हैं, तो इन 5 books को आपको अपनी lifetime में एक बार तो पढ़ना ही चाहिए अब आप मेंसे बहुत सारे लोग यह सोच रहे होगा, हमें तो books पढ़ने में interested नहीं है, हम इस वीडियो को क्यों देखें, तो मैं आप सबको यह बोलना चाहता हूँ कि अगर आपको books पढ़ने में interest नहीं है, तो आप books को सुन भी सकते हैं, Amazon का Audible का platform है, जहाँ पे आप इ इस वीडियो में, तो अगर आप सबको भी अपनी life में fast grow करना है, अगर आप जानना चाहते हैं, वो कौन सी books हैं, तो आप इस वीडियो को completely last तक देख सकते हैं अगर आप सब हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं, तो आप सब हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं, bell icon को भी प्रेस कर दीजे, वीडियो को like करके आप सब हमें Instagram पे follow कर सकते हैं, description में सभी links अविलेबल हैं, तो आप सब हमारा topic है, कुछ ऐसी 5 business related books में आपको बताने वाला हूँ, तो वो कौन से books हैं, उसको बताने से पहले मैं आप सब को बता देना चाहता हूँ, कि आप देखिए, जो पूरे संसार में, जितने भी biliner's हैं, अमीर लोग हैं, जो भी एक next level पे हैं, जो भी आज successful हैं, वो अपनी life में books और reading को पहली priority देते हैं, 90% जितने भी entrepreneurs हैं, businessmen's हैं, वो सब बोलते हैं कि हम आज जिस भी मुकाम पे हैं, वहाँ पे books का बहुत बड़ा role है, हमने अपने जीवन काल में ऐसी बहुत सारे books पढ़ी हैं, जिन्होंने हमें हर कदम पे कही न कहीं कुछ सिखाया है, उससे हम motivate होके अपनी life में आगे बढ़ सके हैं, बोला ज मैंने अपने खुद पहले पढ़ी हैं, मैंने last 2-3 साल में इन books को पहले पढ़ा है, उसके बाद ही आप सब के सामने मैं बता पा रहा हूँ, अगर मैं उसको text format में नहीं पढ़ पाया हूँ, तो मैं आप screen पे देख सकते हैं, मैंने उसका audible version सुना है, मतलब उनकी knowledge मैंने लाइफ बहुत जादा interesting है, तो उनकी life के बारे में आपको थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ, इन्होंने PayPal को found किया और PayPal को एक next level पे जाने के बाद उसको sell कर दिया, और इन्होंने Facebook में भी invest कर रखा है, तो वो business करने के दोरान इनकी जो भी knowledge इनको मिली तो ये सभी इन्ह साल में एक chess master थे, और 25 साल तक आते आते इन्होंने doctorate in law complete कर ली थी, और 35 साल तक आते आते ये 1.5 billion dollar की एक company थी, उसको बेच चुके थी, जो कि of course PayPal था, तो उसके साथ-साथ फिर उन्होंने जो अपनी learning सीखी, वो सभी इन्होंने इस book में डाला है, तो अभी हम कुछ इस book क pointers के बारे हम बात करेंगे, कि आप अगर इस book को पढ़ते हैं, तो आपको क्या सीखने को मिलेगा, तो इस book से हमें जो पहला lesson मिलता है, वो ये है कि the biggest leap in progress is vertical not horizontal, मलब अगर आपको अपनी life में grow करना है, आपके business को grow करना है, तो growth vertical होनी चाहिए, ना कि horizontal, दूसरी learning हमें इस book म ये मिलते हैं कि आपको एक monopoly create करना होता है, कोई भी आप business करते है, monopoly का मतलब होता है कि जैसे बड़ी-बड़ी company ने किया, मतलब blue ocean बना दिया, और किसी को आने ने दिया, entry barrier इतना बड़ा हो गया कि कोई और company यहाँ पर आई नहीं सकती, जैसे कि Google हो गया, Facebook हो गया, ऐसे तो कहने को बहुत सारे social media networks है, बट Facebook is Facebook, ऐसे तो Google search engine बहुत सारे हैं, बट Google is Google, उसी तरीके से इन्होंने जो invent किया था, उसका नाम था PayPal, जो कि उस time के सबसे next level business था, और आज भी अभी PayPal की टक्कर में, शायद ही कोई खड़ा हो पाता है, अभी तो बहुत सारी company आ गए हैं, उनके बसकी नहीं है, तो ये एक monopoly है, blue ocean है, तो इस book में आपको ये सीखने को मिलता है, ऐसी बहुत सारी strategies हैं, जिनको आप ध्यान में रखते हुए, ये book आपके business को grow करने के लिए बहुत सारी strategies देगी, और इसमें ये भी बोला गया है, कि अगर आपके जो company के founder members हैं, उनका कोई long term vision ही नहीं है, मतलब उनको पता ही नहीं कि उनकी company को ले के कहा जाना है, किस तरीके से profit बनाना है, कोई long term vision नहीं है, तो वो company ज़्यादा दिनों तक survive नहीं कर पाती है, और ये मुह के बल गिरती है, तो मतलब ऐसी बहुत सारी strategies हैं, जो अगर आप एक businessman है, या फिर business क startup आप सब देख सकते हैं, ये book जिसका नहीं लेन startup, इस book के author है Eric Ries, और ये book बहुत जबर्दस book है, अगर आप कोई startup करना चाहते हैं, फिर अपनी life में कोई business खड़ा करना चाहते हैं, basically आज जो हम बात कर रहे हैं, जिन भी books की, वो सभी business related books हैं, इस book से हमें पहले learning ये मिलत आपने business को, कोई जो बन्दा startup start करता है, वो as a startup उसको लेता है, लेकिन इसमें ये बुला गया है, कि आपने startup को as a business treat करें, तभी वो आगे बढ़ सकता है, और समय समय पर आपको नए-नए ideas implement करने पड़ेंगे, अलग-अलग split testing भी करने पड़ेंगे, अगर आपको अपने business क fast grow करना है, अब इस book में बहुत ही बहतर तरीके से बताया गया है, कि किस तरीके से आपको अपना एक idea find करना है, एक vision find करना है, और किस तरीके से एक road map बनाना है, जिसके उपर आपका जो business है, वो चलेगा, और ये जो the lean startup book है, ये मतलब one of the मेरी favorite book है, क्योंकि मैंने इसको प startup में start कर रहे है, तो कैसे आपका vision clear होना चाहिए, कैसे आपको decisions लेने है, क्या-क्या चीजों का ध्यान रखते हुए, आपको अपने startup को as a business treat करके, उसको successful business बनाना चाहिए, तो guys अब ये book उन लोगों के लिए है, जिनको business में बहुत जादा interest है, जो अपना खुद का कोई startup startup start करना चाहते है, तो वो सब इस book को जरूर एक बार पढ़ें, इसमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ जाने को आपको मिलेगा, तो guys देखे, मैंने आप सब के लिए मैं बहुत सारी books यहाँ पर लेके रखे हैं, हाला कि मेरी बहुत सारी books मेरे घर पे हैं, य यहाँ पर मैं बहुत सारी books नहीं लेके आप आया हूँ, जो मैं आपको दिखा सकता हूँ, जो कुछ यहाँ पड़ी हुई हैं, वहीं मैं दिखा सकता हूँ, जो हमारी third book है, वो हमारे यहीं के collection में से है, तो हमारी third book है, वो है The 100 Dollar Startup, अब यह book को आप देख सकते हैं, Chris Gwil कर सकते हैं, तो यह book उन सभी के लिए बहुत जादा beneficial साबित होगी, क्योंकि इस book के अंदर आपको ऐसे बहुत सारे धेरो ideas मिल जाते हैं, और कैसे उन ideas को implement करना है, कैसे एक अपना जो बोलते हैं कि लोगों को niche ढूंड़ने में problem होती है, या फिर कुछ startup के लिए कुछ idea ढ जोब करते हैं, आप जोब में हैं, आप किस तरीके से अपने passion और skill को लेके अपनी 9 to 5 वाली job को skip कर सकते हैं, उसको छोड़ सकते हैं और अपने पूरा 100% अपने business में लगा सकते हैं, ऐसी बहुत सारे strategies में बताए गई हैं कि आप अपने passion को और अपने skill को लेके ऐसे बहु मिलती है कि focus on low cost and being profitable, आपको हमेशा ऐसे try करना चाहिए कि आप जो भी business start करें, उसमें कम से कम cost में और कम से कम time के साथ साथ जादा से जादा profit आप कैसे बना सकते हैं, सब कुछ आपको इसमें मिल जाएगा जब आप इस book को rate करेंगे, और जो हमें तीसरी learning इस book से ये मिलती ह कि action beats planning, so keep your plan simple, अब यह बोलता है कि action जो आपके होते हैं, वो आप अगर planning करते रहो कि नहीं, मैं ये इस time पर जाके ये करूँगा, ये करूँगा, अगर आप action नहीं ना लो, तो आप कुछ भी नहीं कर पाऊगे, इसलिए से बोला गया, action beats planning, so keep your plan simple, तो आपका अपना plan जि इस बुक को, और इसमें बहुत सरी ऐसी चीज़े भी बता रखेंगे, किस तरीके से आपनी job को overcome कर सकते हैं, किस तरीके से आपको business बनाना है, जिससे कि आपनी 9 to 5 वाला जो आपका जो चक्कर है, उससे आप निकल सके, और अपना business बना के वहाँ पी profitability बना सके, so guys हमारी जो पैसे को उसका सही इस्तमाल करके आप अमीर बन सकते हैं, इस book में सब को समझाया हुआ है, कि किस तरीके से आप पैसे को अपने ले काम पे लगा सकते हैं, जैसे आपने rich dad, poor dad में भी जो book है, उसको भी पढ़ा होगा, जिन लोग दो नहीं पढ़ा, तो ये भी बहुत अच् को, किस तरीके से आप अपने compounding से, किस तरीके से बहुत जादा पैसा बना सकते हैं, आप investment से बहुत अच्छा revenue आपे बना सकते हैं, तो सब कुछ इसमें बताया गया है, कैसे आपको कौन सा bank account उपन करवाना है, कौन से bank account पे आपको जादा profit मिलता है, सब कुछ credit card को किस तर अपनी लाइफ में कुछ start करते हो, तो वो जादा important है, एक expert होने से, तो इसलिए आपको किसी भी business को start करना बहुत जादा important है, या फिर action लेना बहुत जादा important है, अगर आप मेरी वीडियो भी देखते हैं, वीडियो देखके आपने छोड़ दिया, आप इस वीडियो से inspire हो कि कोई book आपने नहीं पढ़ी, तो मतलब मेरी जो वीडियो बनाना है, वो waste और आपका time देना इस वीडियो को, पूरा पूरा waste, बलाब तो आपको action लेना पड़ेगा, अगर मैं जैसे आपको कुछ बता रहा हूँ, recommend कर रहा हूँ, तो आपको जाके उस पे अमल करना चाहि तब ही उसका कोई benefit होगा, और एक चीज़ मैं बता दूने जो रमीत सेटी हैं, जो इसके author है, ये एक blogger है, एक entrepreneur है, और इनका जो blog है, वो multi million dollar blog है, बहुत अच्छा revenue अपने blog से बनाते हैं, तो आपको अभी ये भी समझ में आगा कि blogging भी कितनी जादा important है, अगर आपको ल सीखने को आपको मिल जाएगा, तो guys, अगर आप सब भी इस book को पढ़ना चाहते हैं, या फिर purchase करना चाहते हैं, Amazon पे, तो मैंने description में इसका link दे रखा है, अगर आप सब पढ़ने में comfortable नहीं है, तो आप Amazon का एक audible platform है, जहां पे आप e-books को download करके, purchase करके, अब सुन सकते हैं, मतलब यो audio format books आपको आपे मिल जाएगी, मैंने इस book को audio format में ही सुना है, जैसे कि आपने screenshot देखा है होगा, हमने screen पे लगा रखा है, तो मैंने इसको पूरा सुन के ही complete किया था इस book को, क्योंकि मेरे पस time नहीं होता था, तो that's why आप सब भी Amazon के audible में sign up कर सकते हैं, description मैं लि बहुत जादा सीखने को मिलेगा, और ये book आपकी life में turning point ला सकते हैं, life changing book हो सकते हैं, guys से लिए बात करते हैं, हमारी last but not the least, fifth number के book जिसका नाम है, start with why, इनका एक बहुत ही famous quote है, जिसको अकसर बोला करते हैं, अपनी books में भी आपको बार-बार मिल जाएगा, जिसमें बोलत हैं कि public ये नहीं खरीदती कि आप क्या कर रहे हैं, वो इसलिए खरीदते हैं कि आप क्यों कर रहे हैं, start with why, मतलब आपको अपना why ढोड़ना ही पड़ेगा, इस पूरी book में सिर्फ why के उपर ही, पूरी, सारा कुछ पूरी book खतम हो जाते हैं, कि जैसे कि आपको अगर कोई business start करना है, तो आप क्यों start कर रहे हैं, तो पूरा why, why, why करके बहुत अच्छे से इसमें समझाया गया है, कि एक why कैसे आपकी business के लिए transformational हो जाता है, तो guys चले कुछ बात कर लेते हैं, इस book की key learning की, तो इसमें जो पहली learning हमको ये मिलती है, कि अगर आप किसी को भी inspire करना चा ग्रो करना है, तो, दूसरी learning जो हमको इसमें ये मिलती है, कि जो best businesses बने हैं, आज के time में आप देखते होंगे, जो top businesses हैं, वो इतने बड़े Q बने हैं, क्योंकि उस business को बनाने के लिए, एक excited employee, जितने भी employees हैं, वो सब excited थे उस business को ग्रो करने के लिए, उस business को बढ़ाने के अगर आपका जो management है, आपके business में जो लोग है, वो excited ही नहीं होंगे, तो आपका business चलेगा ही नहीं, आपको उनको बताना पड़ेगा, कि क्यों वो लोग काम कर रहे हैं, आपके business के लिए, और जो success आपको मिलेगी, वो क्यों मिलेगी, तो वो अपना जो why, मतलब वहीं, जै से वो मिलिए कि अगर आपको अपनी sale बढ़ानी है, तो again उनने बोला है कि आपका why clear होना चाहिए, उसके अलावा आपको कोई sale strategy की भी जरूरत नहीं, according to author, अगर आपको अपना business ग्रो करना है, तो आप public को, जो आपकी audience है, उनको why बताईए, आप क्यों करना है वो सारी ची businessmen बन सकते हैं, आप अपनी life में grow कर सकते हैं, अगर आप एक job भी करते हैं, तो भी अपनी life में आप अच्छे decisions ले पाएंगे, और books पढ़ने की habit बनाएए, अगर आप books पढ़ रही सकते हैं, तो books को सुन सकते हैं, Amazon को audible एक बहुत अच्छा platform है, जहां से आप books को सुन सकते और ये वीडियो को sponsored वीडियो नहीं है, तो कुछ लोग बोलेंगे कि निभी है, ये Amazon का sponsored वीडियो है, आप बार बार बता रहे हो, तो मैं आप सब के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि ये सब platform में खुद यूज करता हूँ, तो मेरी कोशिश हमेशा से ये रहती है, कि मैं books को purchase करो, और उनको ऐजा जो paperback है, उसको text-based में उसे पढ़ू, उसको, मतलब books को खरीदू, ना कि audible पे सुनू, क्योंकि audible पे सुनने के भी कुछ benefits और नुकसान है, मतलब नुकसान ये है कि आपकी reading habit नहीं बनती है, और अगर आप उनको जैसे book को आप पढ़ रहे हैं, तो आपके उपर है, आपको इन books में से जो भी अच्छी books लगे, आप सब उसको purchase कर सकते हैं, उनको पढ़िये और उनकी जो learnings अपनी life में invent करिये, और guys अगर आप सब को भी ऐसे recommendation चाहिए, books की और या फिर मैं medium के article भी share करता रहता हूँ, हमारे एक telegram group है, telegram channel है, जिसके अंद आप सब follow कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे recommendation में books किया, और कुछ भी हमें Instagram के stories में भी डालता रहता हूँ, तो आप मुझे Instagram पे भी follow कर सकते हैं, description में link है, तो guys चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, informative लगी हो, आपने कुछ सीखा हो इस वीडियो से, तो आप इस महान है, पहली बार channel पाया है, तो आप सब channel को subscribe कर सकते हैं, bell icon को भी press कर दीजे, all वाले notification bell पे click कर दीजे, ताकि मैं कोई भी video बनाओ, उसका future में notification आपको मिल जाए, और अगर आपकी कोई query है, या फिर आप कोई book मुझे recommend करना चाहता है, कि मैं उस book को पढ़ू, तो आप स reply करने ही कोशिश करूँगा, तो friends चलिए, फिर मिलते हैं आप से अपनी future videos में, तब तक आप यो ही हसते रहें, मुस्कुराते रहें, दिली रहें, गाजी अबाद रहें, अबाद रहें, जंद अबाद रहें, टेक कियर, गुडबाए